बॉलिवुट की मशूर अधाकारा दिपिका पादुकोंड इन दिनों नार्कोटिक्स कंट्रोल बोर्ड यानी एंसीवी के निशाने पर है शुशान सिंग केस में ड्रग एंगल में उनका नाम भी सामने आया है जिसके बाद एंसीवी ने बुदुवार को दिपिका पादुकोंड को समन भीजा है और शनिवार को दफ्तर में पेश होने को कहा है वही गुरुआ राद दिपिका पादुकोंड गुवा जे मुंबई आ गई है इस बीच खुलासा हुआ है कि शनिवार को एंसीवी द्वारा दिपिका पादुकोंड से क्या क्या सवाल पूछे जा सकते हैं मीडिया में चल रही ख़बरों की माने तो दिपिका पादुकोंड का इस मामले में नाम तब सामने आया जब उनकी मैनेजर पकरिश्मा प्रकाश की वट्सैप चैट का खुलासा हुआ चैट में साल 2017 में दिपिका ने उनसे ड्रक्स के लेंदेन को लेकर बात की थी NCB के सूत्रों के अनसार एजनसी उनसे तीन प्रमुक सवाल कर सकती है इन में पहला सवाल हो सकता है क्या आप 2017 में हैश वीड के लिए पूछ रही थी दूसरा सवाल आपकी चैट में मालशब का क्या मतलब है वहीं दिपिका पादुकोन से तीसरे सवाल में पूछा जा सकता है क्या आपने करिश्मा प्रकाश से हैश खरी दी NCB के लिए ये सवाल एहम हो सकते हैं उधर दिपिका पादुकोन गुरुवारात को गोवा से मुंबई पहुच चुकी है उनके साथ उनके पती रनवीर सिंग भी थे दिपिका पादुकोन के पती रनवीर सिंग ने NCB को अरजी लगाई है कि वह पूछाच के दोरान दिपिका के साथ रहना चाते हैं इस अरजी के मताबिक दिपिका को कभी कभी घबराट होती है इसलिए उन्हें उनके साथ रहनी की अनुमती देनी चाहिए रनवीर सिंग ने का है कि वह कानूनी नियमों को जानते हैं वह जाच के समय मौजूद नहीं रह सकते फिर भी NCB कारियले के अंदर तक की अनुमती दी जानी चाहिए अब रनवीर सिंग की अर्धी कबूल होती है या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा आपको बतादे कि सुशान सिंग केस में ड्रग्ज एंगल की जाच कर रही NCB के रडार में बॉलिवूट के बड़े बड़े नाम आ गए है साराली खान, रगुल फ्रीत, शद्धा कपूर और दिपिका पादुकून को पूश्ताच के लिए समन भीजा जा चुका है इन सभी से 25 और 26 सितंबर को पूश्ताच की जाएगी शंत के से जुड़ी हर अपडेट जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट पे बने रहें और हमारे पेज को सब्सक्राइब करें